सो गाइस बात करेंगे यहाँ पे मोबाइल फ़ोन्स के मल्टीपल वॉलपेपर्स के बारे में कि आप लोग किसी भी स्मार्टफ़ोन में कैसे मल्टीपल वॉलपेपर्स को सेट कर सकते हैं। जैसे कि जब भी आप लोग फ़ोन को ओपन करेंगे तो आप लोग को Lock Screen में एक नया वॉलपेपर दिखेगा। तो इस टाइप का सेटअप आप लोग कैसे करेंगे इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएँगे। वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमें सेटिंग्स ओपन करना होगा एंड यहाँ पे हम क्लिक करेंगे वॉलपेपर की सेटिंग पे और वॉलपेपर सर्विस पे क्लिक करते हैं एंड इस टाइप का आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा। जो अभी हम फ़ोन यूज़ कर रहे हैं वो सैमसंग का फ़ोन है एंड आप लोग अगर ओप्पो, रियलमी इस टाइप के फ़ोन यूज़ कर रहे होगे तो वहाँ पे आप लोग को Lock Screen मैगजीन मिलेगा। ओके, इन मॉडल्स के ऊपर भी मैं आप लोग को पर्टिकुलर वीडियो प्रोवाइड कर देंगे अगर आप लोग का कोई भी डाउट रहता तो। फ़िलहाल यहाँ पे बात करते हैं, आप लोग को डायनेमिक Lock Screen पे क्लिक करना होगा और जैसे कि यहाँ पे आप लोग सेटिंग्स के आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेते हैं कि आप लोग को किस टाइप के वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे। तो ये वॉलपेपर्स का आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं कि आप लोग को इस टाइप के, इस कैटेगरी के वॉलपेपर देखना चाहिए, दिखना चाहिए Lock Screen में, तो आप लोग इनके डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पे। एंड ऑटो अपडेट कर देंगे तो ऑटोमेटिक अपडेट होते रहे होते रहेंगे जब भी आप लोग को नए नए अपडेट्स मिलते रहेंगे। मतलब कि वॉलपेपर से आप लोग बोर हो जाएंगे तो ऑटोमेटिक अपडेट होते रहते हैं। ठीक है, आप लोग को बैक आना है, डायनेमिक वॉलपेपर को यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप लोग इसको अप्लाई करेंगे आप लोग कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है एंड आप लोग को Lock Screen में मल्टीपल वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे हर बार नए नए। ओके, तो टॉपिक कवर होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.